Hi friends, welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो फ्रेंड्स, आज हम एक नई मेडिसिन का review देखेंगे। इस मेडिसिन के बारे में मैं आपको बताऊंगी इसके यूजेस, डोसेज, बेनिफिट्स, आप इन टैबलेट्स को कैसे ले सकते हैं, इसे use कैसे कर सकते हैं और अगर डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर रहे हैं तो आपके किस इलाज के लिए लिख कर दे रहे हैं, ये आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं Fepanil 500 mg tablet की। इसमें आपको वेरिएंट्स अलग अलग मिल सकते हैं। इसमें 325 mg का वेरिएंट भी आपके लिए मिल सकता है। आपके लिए इसमें 250 वाला वेरिएंट भी अवेलेबल है, 600 वाला वेरिएंट भी इसमें मिल सकता है। ये टोटली आपकी बीमारी के ऊपर डिपेंड करता है डॉक्टर साहब को कौन सा वाला वेरिएंट लिख कर दे रहे हैं। सो फ्रेंड्स, फेपानिल में आपको एक ही कंटेंट मिल रहा है, पैरासीटामोल, और ये जो कंटेंट है आपके दर्द और बुखार दोनों को कम करने के लिए डॉक्टर इसको इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ये एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक, मतलब ये दर्द निवारक और एंटीपायरेटिक मतलब बुखार को कम करने वाला, दोनों भी कंटेंट के साथ बनी हुई है। तो आपको किसी भी तरह का बुखार हो, कितना भी तेज बुखार हो, ये कम करने का काम आपके लिए करता है। सो फ्रेंड्स, इसमें आपको अगर बुखार में कोई दर्द है, जैसे बुखार में बहुत से लोगों को बदन दर्द होता है, अकड़न होती है, मूवमेंट में जो है इनके बिल्कुल स्लो हो जाती है, इनको बिल्कुल हिलने का मन नहीं करता है, तो ये सभी प्रॉब्लम से आपको छुटकारा दे सकता है। आपके बुखार को कम करने के साथ साथ आपके बदन में होने वाले जितने भी दर्द है इनको कम करने का काम आपके लिए करता है। बहुत ज़्यादा यूजफुल दवा है और इसको आप घर में नॉर्मली रखकर use कर सकते हैं, लेकिन किसी भी दवा को घर में use करने से ये टोटली ओन रिस्क होता है। हम अपनी खुद के रिस्क पर इसको इस्तेमाल करते हैं। अगर इसके बारे में आपको थोड़ी भी जानकारी है तो आप इसको घर में रखकर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको घर में रखकर ले सकते हैं, लेकिन उतने ही टाइमिंग के लिए ले सकते हैं जितने टाइमिंग के लिए आपको ऐसा लग रहा है कि आपको लेना चाहिए। बुखार उतर गया है तो आप इसको बंद कर सकते हैं। इसको अगर आप दो तीन दिन घर में ले रहे हैं, तीन दिन से ज़्यादा अगर आपका बुखार नहीं उतर रहा है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है बीमारी ज़्यादा बढ़ गई हो। तो फिर इसको घर में लेने का कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। अगर तीन दिन से ज़्यादा आप इसको घर में इस्तेमाल करोगे तो आप ही को बाद में जाके इसके जो है आगे के बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट दिखाई देंगे और साथ ही में बीमारी बढ़ चुकी होगी। तो आप इसको घर में अगर रख कर इस्तेमाल कर भी रहे हैं तो दो दिन इस्तेमाल करिए, तीन दिन इस्तेमाल करिए, तीसरे दिन अगर बुखार नहीं उतर रहा है तो टोटली ये अलग बीमारी होगी, आप डॉक्टर को ज़रूर दिखा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये जो कंपनी है, आज हम जो है आई रबी एंडो कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं। अब बहुत सी ऐसी कंपनियां हैं आपको सेम कंटेंट बना कर दे देगी। ऑलमोस्ट सभी कंपनियां सेम कंटेंट बनाती है आपके लिए, तो आप किसी भी कंपनी का सेम कंटेंट लेंगे, इसका काम बिल्कुल एक जैसा होने वाला है। इसमें कुछ जो है कॉमन साइड इफेक्ट आ रहे हैं, जैसे नींद आना, चक्कर आना, मिचली होना, मुंह में सूखापन हो सकता है, कब्ज हो सकता है, कमजोरी भी लग सकती है। तो पानी का इंटेक थोड़ा सा ज़्यादा रखिए, मुंह में सूखापन नहीं होगा। मुंह में सूखापन होने से बॉडी जो है वो आपकी डिहाइड्रेट हो सकती है, क्योंकि इसे लेने से बहुत से लोगों को बहुत ज़्यादा वाला पसीना भी आता है। तो ऐसे में आप थोड़ा पानी का इंटेक ज़्यादा रखेंगे तो बॉडी डिहाइड्रेट नहीं होगी और जल्दी फर्क पड़ने में भी आपको आसानी होगी। अगर आप इसको भूखे पेट लेते हैं तो आपको ऑब्वियसली पेट दर्द या फिर अपच या फिर एसिडिटी जैसे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो अगर आप इसको खाने के साथ ले लेते हैं तो ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत ज़्यादा हद तक नहीं होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि खाने भूखे पेट लेने से बहुत ज़्यादा एसिडिटी प्रॉब्लम होते हैं। अगर आपको किसी भी टैबलेट से एसिडिटी होती है तो डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इससे बहुत हंड्रेड परसेंट एसिडिटी होती है। तो अगर आप डॉक्टर को बताएँगे तो आपको हो सकता है कि इसके साथ कोई एंटासिड डॉक्टर लिख कर दें। अगर आप घर में ले रहे हैं तो भी आप याद रखिए कि एंटासिड आपको ज़रूर लेनी है, इसे लेने से एक घंटा पहले या फिर आधा घंटा पहले, ठीक है? इसको लेने से आधा घंटा पहले एंटासिड ले लीजिए, कोई भी एंटासिड लीजिए, आप मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। मैंने बहुत से एंटासिड की दवाइयों के नाम आपको रिकमेंड करे हैं, उसमें डाले भी हैं कि कोई आप घर में रख कर यूज़ कर सकते हैं तो वो भी वहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है तो आप देख सकते हैं। तो एंटासिड को ज़रूर लीजिए, इसके बाद आप इसको लीजिए, बच्चों में बिल्कुल भी इसको देना नहीं है, अठारह साल से नीचे के कोई भी बच्चे इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। अठारह साल के ऊपर अगर आप दे रहे हैं तो आप आधी गोली से शुरुआत कर सकते हैं, पूरी टैबलेट नहीं देनी है, क्योंकि आप याद रखिए हायर डोज है फाइव हंड्रेड का, इसमें बहुत कम वाला भी वेरिएंट आपको मिल जाता है। तो आप इसको कम से कम बच्चों में देने के लिए तो आपको सोचना ज़रूरी है और प्रिस्क्रिप्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो डॉक्टर को बिना पूछे बच्चों में इसको इस्तेमाल ही नहीं करना चाहिए। और 500 वाला जो वेरिएंट है, ये ऊँचा वेरिएंट है तो इसको टोटली एडल्ट लोग ही इस्तेमाल करते हैं तो आपको ध्यान देना है। सो फ्रेंड्स चलो इस वाले की बात कर लेंगे टेन टैबलेट की आपको वन स्टिप फिफ्टीन टैबलेट की आपको वन स्टिप मिलने वाली है। वन स्टिप की जो कीमत आपको आ रही है, वो आ रही है सोलह रुपये सड़सठ पैसे मतलब सिक्सटीन रुपीज़ सिक्सटी सेवन पैसा इतने तो अभी भी चल रही है एक्सपायरी में तो आपको इतनी की मिलेगी। अगर आप सेम कंपनी की लेने जाओगे तो अगर आप अदर कोई कंपनी की लेने जाओगे तो प्राइसिंग में उतार चढ़ाव मिल सकता है। बहुत ज़्यादा वाला फ़र्क नहीं होता, बिल्कुल माइनर सा और थोड़ा सा फ़र्क चलता है, दो पाँच रुपये यहाँ वहाँ तो हो सकता है थोड़ी सी महँगी या सस्ती आपको मिल सकती है। बाकी इसका काम बिल्कुल एक जैसा आपके लिए होने वाला है। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बता देना। वीडियो अच्छी और यूज़फुल अगर आपको लगती है ना तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और अगर आपको किसी भी मेडिसिन का रिव्यू चाहिए तो आप मेरे चैनल पर एक बार विजिट कर सकते हैं। आपको मेरे चैनल पर हर इलाज का, हर इलाज के लिए जो भी मेडिसिन यूज़ होती है उनका रिव्यू देखने के लिए मिल जाएगा, आप सर्च करके भी देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बता देना, वीडियो को सपोर्ट करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। So thank you friends, video को पूरा देखने के लिए थैंक यू सो मच.